कि आज हम नया चप्टर स्टार्ट कर रहे हैं कि अलजब्रा सेकेंड चल लिए हमारी और यूनिट पहला चप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं वेक्टर का इंट्रोडक्शन था और साथ니 साथ वेक्टर को एड़ कैसे करेंगे उसे रिजॉल्व कैसे करेंगे एक सवई ज components में कैसे लिखेंगे ठीक है ना उससे सारे कोशिन थे ईक Hag convenient के कोशिन देख ली हैं कोई भी चीजब नहीं चूटी उससे लिए हैं इसमें हम केवल मल्टिप्लिकेशन करेंगे दो वेक्टर्स का और वो भी दो टाइप का होता है तो एक मल्टिप्लाई के लिए एक चैप्टर बनाया है और दूसरे मल्टिप्लाई के लिए दूसरा चैप्टर बनाया है चैप्टर छोटे-छोटे हैं एक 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 से साइज है लेकिन अंदर समझने के लिए आपका बहुत है क्योंकि यही जो चीज यहां पढ़ लेंगे यही फिजिक्स में आपको हेल्प करेगी वेक्टर चैप्टर में और जो फिजिक्स में वेक्टर चैप्टर पढ़ रखा है वो आपकी हल्प यहां पर करेगा तो यहां पर थोड़ा सा ज्यादा ब्रिटेल में मिलेगा आपको डॉट प्रोड़क्ट फिजिक्स के मुकाबले तो इसलिए आपका यह और इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप यहां पर पढ़ें तो वो भी तैयार हो जाएगा वहां का साइंस पढ़ते रहें हमेशा धानक चैं कि दोट अगर हम स्केलर का मल्टिप्लाई करें तो आफ्वेज स्केलर मिलता है मतलब अगर हम दो अधिशराशीओं का गुना करें जिन में डिरेक्शन नहीं तो उनका मैंधिप्लाई करके हमेशा आपको स्केलर क्वांटिटी ही म अब इसके बाद अगर आप एक scalar से vector में multiply करें यह हमने पिछले chapter में देखा था तो हमेशा एक vector मिलता है आपको always जो है वो वेक्टर मिलेगा आपको जिसकी दिशा कौन सी होगी दिशा वही होगी जो इस वाली की दिशा होगी यह चीज हमने पिछले चैप्टर में पड़ी थी अब बात आती है कि अगर दोनों वेक्टर होने लगें वेक्टर इंटू वेक्टर करने हम अब देखें वेक्टर वेक्टर को मल्टिप्लाई करना भी दो तरीका है वी इंटू वी करना वी इंटू वी करना तो मैं अभी यह sign तो यहाँ पर तो चलो ठीक है, यहाँ पर अब नहीं लगा सकता है, यहाँ पर सोच समझ के लगाना पड़ता है, क्योंकि vector into vector कभी-कभी scalar हो सकता है, sometimes scalar and sometimes vector हो सकता है, ठीक है ना, यह main चीज है जो आपको सोचने में नहीं आएगी आपके, कैसे दो vector multiply हो करक और कभी-कभी दो vector multiply होके सदिशराशी बना देंगे, best example इसका जो है, वो कहा जाता है, वर्क, एक वर्क जो है, वो आपकी scalar quantity अदिशराशी होती है, और यह जिन दो के product से मिलती है, w is equal to f into s, तो वो आपके जो है, दोनो vector होते हैं, और vector, vector multiply करके आपको scalar quantity मिल जाती है, इसक जो best example होता है, वो होता है, आपका moment of force, यानि कि torque, इसमें क्या होता है, force into perpendicular distance from axis of rotation, यानि कि दूरी f और दूरी जैसी ही कोई चीज़ होती है, लेकिन जब हम इनका multiply करते हैं, तो उसके बाद हमें, जो quantity मिलती है, torque, वो आपके vector quantity हो जाती है, तो दो vector का multiply करके scalar भी मिल सकता है दो vector का multiply करके vector भी मिल सकता है, इसको और थोड़ा अच्छे रशब्गों में कहते हैं, तो r cross f कहते हैं, जब आगे बढ़ेंगे physics में तब आपको देखने को मिलेगा, अभी बहराल मैंने generally ऐसे लिख दिया था, तो problem यही आती है कि जब दो vector को multiply करते हैं, तो कभी तो वो scalar बनता है, और कभी-कभी वो vector बन सकता है, तो इन दोनों को नाम अलग-लग दिये गए हैं, जब दो vector को मिला कर, multiply करके scalar बनता है, तो हम उसे फिर कहते हैं, dot product, या फिर उसका नाम देते है, scalar product, क्योंकि उनको multiply करने पे scalar मिल रहा है, और इसको show करने का तरीका क्या होता है, हम दोनों vectors के बीच में dot लगा देते हैं, वहीं पर जब दो vectors को multiply करके हमें vector quantity मिलती है, जैसे यहाँ पर, तो फिर हम इस case में जो है, वो दोनों का multiplication को show करने के लिए बीच में cross लगा देते हैं, जबकि इस से पहले, जो scalar quantities में हैं, आप चाहें dot लगाएं, चाहें cross लगाएं, स आप दो vector को simple vv नहीं लिख सकते हैं, या तो आप dot लगाओगे, नहीं तो cross लगाओगे, ये बताएगा आपको dot product ये बताएगा कि हाँ भई multiply scalar है, आपका scalar product नाम देते हैं, इसको नाम दिया जाता है vector product, या फिर इसको cross, क्योंकि cross use कर रहा है, इसलिए cross product भी नाम दिया जा तो चुकि इस concept की शुरुआत हो रही है, तो इसलिए starting में हमें ये जाननेना बहुत ज़रूरी है, कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं इस chapter में, और कितना पढ़ेंगे, और बाकी बचा हुआ क्या चीज़ हम next chapter में पढ़ेंगे जाकर के, तो आप एक बार इसमें से अगर किया आता है, तो आपका कभी-कभी वो scalar भी होता है, किसी situation में vector भी होता है, ये situation देख के पता लगती है, ऐसा नहीं है कि कोई नियम हैं के लिए, कि ऐसा ऐसा करोगे तो scalar ही आएगा ये vector, वो situation जो है, जैसे आपको देखना पड़ेगा कि force और displacement को multiply करके, जब आपने work बना जैसे work, दो vector को multiply करके हमारा vector भी बन सकता है, जैसे कि हमारा torque, यानि कि बला घून जिसे कहते है, moment of force, जिसे कहते हैं, तो इस chapter में हम सदिशों का अधिश गुणन, यानि कि dot product पढ़ेंगे, यानि कि ये जो दो vector को multiply करके scalar जैसी चीज़ बन रही है, वो पढ़ेंगे, हमारे पास कोई vector दिया है, तो उसका प्रक्षेप क्या होता है, ठीक है ना, projection को हिंदी में बोलते हैं, प्रक्षेप, प्रक्षेप का अगर वैसे meaning देखें तो इसका मतलब होता है, च्छाया, च्छाया का मतलब क्या होता है, आप समझेए, shadow, जैसे माले सपोस करिए, हमने एक बल अगर बल्ब से ना करके सीधी सीधी रोशनी आ रही होती, तो देखें नीचे च्छाया कितनी बनती, light यहां से यह वाली तो नहीं पहुंचती, इसके बाद वाली पहुंचती, और इधर से भी इसके यह नहीं पहुंचती, इसके बाद वाली light नहीं यहां पहुंचती, तो केस में जो है वो इस रॉड की छाया इतनी बड़ी बनेगी अब अगर मालिया सपोस करिए मैं रॉड को थोड़ा तेड़ा कर दूँ ऐसे कर दूँ और फिर अगर मैं कहूं कि दुब बताईए इस पर छाया कैसी पड़ेगी तो अब देखे जब लाइट आएगी वो लाइट अगर ये ऐसे होती तो ये थोड़ा आगे तक निकल जाती और उस केस में चाया इसकी लंबी बनती अभी अगर मैं तीसरी सिचुएशन बना दूँ आपको कि इस रॉड को बिल्कुल ऐसे खड़ा कर दूँ और फिर कहूं कि अब देखो वही चाया बनाओ तो केवल देखे उसकी चाया की जो लेंथ है इसी को प्रक्षेप कहते हैं उसकी प्रक्षेप की जो लंबाई है वो चेंज होती चली जाती है तो प्रक्षेप के केस में हम दो केस देखते हैं एक तो हमारा कोई भी वेक्टर दिया है एनी वेक्टर और एक हमारा पोजिशन वेक्टर दिया ह तो दोनों के case में projection कैसे कैसे बनाएंगे तो देखिए अगर मेरे पास कोई भी एक vector दिया है suppose करिए ये vector दे दिया मुझे ए vector दे दिया ठीके ना और ये a भी नाम इसका दे देता हूँ मैं और अगर मुझे से कहता है इसका प्रक्षेप इस line पर बताईए कितना होगा तो इसका प्रक्षेप कैसे निकालेंगे आप यहाँ से आप perpendicular我们 page द्रॉप कर देंगे यहाँ से perpendicular us page द्रॉप कर देंगे ये a का चाया a dash माल लिजिए b की चाया b dash माल लिजिए तो आपका जो यहाँ पर projection निकल के आएगा तो यह projection आपका निकलेगा आपका कितना A-B- यह length जो है आपकी projection के बराबर होगी और अगर आपको यह length calculate करनी है तो वो देखे इससे भी निकल आएगी A-C अगर मैं माल लूँ तो यह is equal to A-C भी होगा और अगर आपको हम theta दे दें तो आप इस A-C को निकाल भी सकते हैं triangle ABC ले ले अगर तो इस triangle में in triangle ABC और आप अगर cos theta ले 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 तो base upon hypotenuse यानि कि A-C is equal to आपका A-B cos theta आ जाएगा अगर आप vector form में लिखना चाहें तो आपका A-C vector is equal to A-B को A vector लिख दें cos theta इस तरह से आपका ये projection निकल सकता है आप देखें यही vector A-C vector जो है parallel में यहाँ भी चलाएगा वेक्टर को हम parallel में move करा सकते हैं तो इसलिए आपको ये तरीका पता लगा कि अगर किसी भी vector का किसी angle पर projection चाहिए तो उसका cost लगा देते हैं यानि कि एक तरह से component निकाल लिया है हमने component का भी तो यही तरीका है vector और जिस अंगल पर ले जाना है उसका cost आप लगा दीजे तो आपको ये मिल जाएगा तो इसका cost लगा के आपको सीधे ये projection यहाँ पर मिल जाएगा अब अगर बात आती है position vector की तो position vector क्या है वो देखे origin से ही start हो जाएगा ये देखे बात वहीं की वहीं है ये बस ये है कहीं भी कहीं से भी start होगा कहीं भी हो सकता है तो आप वहीं पर इसको component ले लिजे अब अगर मानिया suppose करें यहीं से मैंने o a vector ये small a vector है अब इसका projection चाहिए तो देखे एक सीरा तो ये नीचे आया ही हुआ है और दूसरे से आप perpendicular डाल दीजे तो ये जितना o b नाम दे दीजे इसका या तो तो ये यहाँ पर projection जो है वो आपका कितना हो जाएगा वो भी हो जाएगा अब अगर आपको ये theta angle पर दिया हुआ है तो ये वो भी निकालेंगे तो ये भी उतना a का component जितना आएगा a cos theta ये इसका यहाँ पर projection हो जाएगा तो दोनों diagram बनाके आप समझ लीजे projection किस तरह से निकाला जाता है और shortcut हमारे पास ये आ गया है कि किसी भी vector का projection निकालने के लिए आप बस जितने angle पर ले जा रहा है उसका cos theta ले लीजे यहाँ भी वही है उसका cos theta ले लीजे वो इस space में कहीं से भी कहीं start हो सकता था क्योंकि कोई भी vector था ये position vector है तो ये origin से start होगा तो पहला point तो इसका चाया आएगी देखें next topic हमारे पास आ रहा है अदिश्गुणन या बिंदुगुणन वही जो हमारा chapter है उसी की starting main starting हो रही है projection मैंने slave देख लिया क्योंकि इसके अंदर जब जरूरत पड़ेगी projection की तो फिर एगदम से आपको नए आना लगे इसलिए हमरे projection पहले ही देख लिया है उस चीज़ को तो अब अदिश्गुणन या बिंदुगुणन scalar product अदिश्ग को scalar भी बोलता है तो scalar product या फिर बिंदु का मतलब dot product हिंदी में भी dot लिखा जा सकता है dot product ऐसे करके भी paper में आता है तो दो vectors का dot product अब देखे define कैसे करते हैं तो define करने का मतलब जहां भी physics में या maths में define कर दिया जाए तो define का मतलब है scientist लोगों नहीं या mathematician ने उसको एक तरीका बताया है वो तरीका आपको सुनना है समझना है कैसे हो रहा है और फिर उसको follow करना है इसमें ऐसा क्यूं वैसा क्यूं क्यूं किया गया ये क्यों नहीं ले लिया वो क्यों नहीं वो चीज नहीं होती इसमें unnecessary दिमाग मत वेस्ट किया करिए definition का मतलब है define किया जा रहा है कि हाँ हम ऐसा कहेंगे ठीक है ना जैसे हमने डिसाइट कर लिया है कि एक के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, तो ये डिफाइन कर दिया गया है, अब इसमें आप ये नहीं कहेंगे कि दो एक के पहले क्यों नहीं आ गया, दो का मतलब एक होता, एक का मतलब दो होता, ऐसे क्यों नहीं किया गया, त तो देखिए अगर मेरे पास दो वेक्टर हैं, सपोस कर ये एक वेक्टर A है, दूसरा वेक्टर B है, और इन दोनों वेक्टर्स ये 0.0 पे बालिया लगे हुए हैं, और मुझे इन दोनों का dot product लेना है, A dot B लेना है, तो ये कैसे define होता है? तो ये define ऐसे होता है, ये is equal to होता है, तीन चीज़ों का multiply हो जाएगा यहां पर, ठीक है ना? कौन कौन सी तीन चीज़ों का multiply होगा? एक तो पहले वाले वेक्टर का magnitude, ये देखिए A vector का mod, फिर दूसरे बार simply multiply दूसरे वेक्टर का magnitude, ये लिजिए दूसरे वेक्टर का magnitude, यान तो इनके बीच में एंगल देखिए, एंगल दो वेक्टर के बीच में देखिए, दो हो सकते हैं, अगर मैंने दो line खीज दी, तो एक एंगल तो ये हो सकता है, और एक एंगल ये देखिए, इतना बड़ा 360 minus theta ये भी हो सकता है, तो इन में से वो एंगल लेना होता है, जो 180 स से छोटा हो, मतलब acute हो, noon cone हो, तो जो एंगल इसमें से छोटा है, वो cos theta आप ले लेंगे यहां पे, और इस तरह से ये दो वेक्टरों का dot product define होता है, फिर से देखिए, definition, यही चीज language में लिखती जाएगी, बुक से आप language लिख लिजएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप सम उनके product तथा उनके बीच के angle, cone के, cosine के multiply के बराबर होता है, diagram मना लिजए, और आप ये formula लिख लिजए, definition चाहें तो बुक से लिख सकते हैं, अदरवाइस definition यहां पे maths में नहीं पूछी जानी है, आपको बस ये चीज clearly पता हो, अब अगर आप magnitude को simple a से show कर दें, तो a, b, इ इस तरहें भी बोल सकते हैं, और इस तरहें भी लिखा जा सकता है, इसमें कुछ बातें लिख दे हम, तो पहली बात तो ये condition डाल दीजे, where theta जो है, वो आपका 0 से πाई के बीच में है, ये angle आपका कौन सा है, वो अला angle लेना है, जो आपने, जो 0 से 180 के बीच में हो, और इस इसे पढ़ते कैसे हैं, तो लिख लीजे, इसे a dot, dot ऐसे करके a dot b, a vector dot b vector पढ़ते हैं, बोलने का तरीका ये है, उसके बाद एक और point लिख लीजे, a dot b, अदिश राशी है, अदिश राशी है, इसका example लिख लीजे, work, कारे, w is equal to force into displacement, f dot s, force भी vector है, displacement भी vector है, लेकिन ये जो है, आपका कारे, ये जो कारे है, वो scalar बनता है, तो ये best example है, आपका, scalar product या फिर dot product का, next topic देखी आता है, हमारे पास, अदिश कुडन का जामिती अर्थ, geometrical meaning of dot product, देखे ये, अगर physics होती, तो इसको, पढ़ाते ना पढ़ाते कोई दिक्कत नहीं है, बलकि physics में इस पना detail में समझाया भी नहीं है, आपके syllabus में भी नहीं है, लेकिन ये चीज़ समझना हो, यहाँ पर बहुत जरूरी है, maths में, और यहाँ से जो results निकलेंगे, उनकी जरूरत आपको आगे तक पढ़ेगी, थर्ड समिस्टर तक में बच्चे जो हैं, वो यूज कर रहे हैं इसको अधी तक, तो इसलिए आप इस चीज़ को ध्यान से समझ लें, कि यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, जामिती अर्थ का मतलब होता है, कुछ geometry से कुछ concepts निकलेंगे, और आपको उन्हें ध्यान में स्थीटा यह होता है हमारा, आप देखें इसको हम थोड़ा सा इसमें घुमा फिरा के कुछ देखते हैं कि क्या कोई यह नई चीज़ बन जाती हमें, कोई ऐसी चीज़ इसमें बन जाए, कि मतलब वो तीज़ से फाइदा मिलने लगे हमें, तो जड़ा उसको देखिए आप आप इसे चाहें यह वेक्टर मॉड ऐसे करके भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसको लिखने से थोड़ा सा और अजीब सा लगने लगता है, मतलब बच्चों को और टफ सा लगने लगता है, इसलिए हम उसको लिखना पसंद नहीं कर रहे हैं, यहाँ आप चाहें तो A वेक्टर मॉड और B वेक्टर मॉड लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इसमें देखिए, फर्स्ट वे, पहला तरीका मैं देख रहा हूं, मैं क्या करता हूं, A.B में A को तो किनारे रख लिया, लेकिन B को एक ब्रैकेट में कर बेता हूं, और इस डाइग्राम में जर आप देखी आकर के, अगर मैं यहां से B का प्रक्षेप ले लूँ A के उपर, तो मैंने बताया था भी थोड़ी देर पहले, B का प्रक्षेप जो इस दिशा में आएगा, एंगल पता है मुझे, तो यह प्रक्षेप जो है, वो B कॉ आरे मैंने अलग कर लिया, तो मैं नेक्स लाइन में इसा ऐसे लेख सकता हूं, A.B is equal to A into B vector का A vector की दिशा में प्रक्षेप, मुझे बताये क्या मैं ऐसा कर सकता हूं, यह चीज़ clear है, अगर आपने प्रक्षेप बिलकुल धंग से पढ़ा है, और आप इसको B.product धंग से सम आपको पता है, कि B का A की दिशा में प्रक्षेप होता है, तो अगर आप इतना यहां तक पहुंच रहे हैं, तो अब आप देखिए, अगर मैं इस value को calculate कर दूँ, तो यह upon में चला जाएगा, यानि कि मैं लिख सकता हूं, B vector का A vector की दिशा में प्रक्षेप, तो यह is equal to हो जाएगा, A vector dot B vector divided by A, इसको आप एक formula में बंद कर लें, box में बंद कर लें, मतलब यह आप ऐसे formula यूज करेंगे, और इसमें आप याद करने का क्या concept है आपका, जिस दिशा में आपको प्रक्षेप चाहिए, जिसकी दिशा में चाहिए, उसके magnitude से divide कर देते हैं, देखे, dot product तो दोनों का आएगा, A और B जिसको ले जाना है, जहां ले जाना है, उन से मतलब नहीं, वो ठीक है, वो तो dot product आगया दोनों का, नीचे कौन आएगा, नीचे magnitude किसका आएगा, तो वो magnitude आएगा, जिस दिशा में आप ले जा रहे हैं, A की दिशा में ले जा रहे हैं, A की त से देखो कि इस A को इसके साथ लगा लो एक्टर अपॉन ए डॉट बी वेक्टर और आप जानते हो एक्टर किसी वेक्टर में उसके मैगनिट्यूट से डिवाइट कर दें वो यूनिट वेक्टर बन जाता है पिछले चैप्टर में मैंने ये डीटेल में पढ़ाया हुआ है देखे हमारे हम मेरे से लगातार अगर आप पढ़ेंगे तो मैं अपने ही कंसेप्स में घुमाता फिर आता रहूंगा कि हाँ देखो वहां बताया था वहां बताया था आप पॉइंट तुद पॉइंट चलते रही या आपको सब समझ में आता रहेगा ठीक है न इसलिए आ आप बाद में उनसे देख सकते हैं आगे पीछे छूट जाए कोई दिक्कत नहीं है आप अगर लेक्टर नहीं ले पा रहे हैं तब भी आप उसको कर सकते हैं अब देखे तो मैं इसे क्या कर सकता हूँ एक कैप डॉट बी वेक्टर ऐसे लिख सकता हूँ अच्छा कैप को मैं बाद में लिख दूँ इसको पहले कर लूँ कोई दिक्कत नहीं है बी वेक्टर डॉट एक कैप ये भी एक तरीका है बी वेक्टर का ए वेक्टर की दिशा में प्रक्षेप कुछ लोग इसे ऐसे भी करते हैं और इस तरह से भी ध्यान लखते हैं इसको रटने का तरीका यहाँ है कि जिस वेक्टर को ले जाना है वो तो वेक्टर ले लो और जिस दिशा में ले जाना है एक तरेक्टर अपको जो पसंदाए वो करिये ठीक है ना ये भी तरीका सही है तो मेरे इसाब से तो दोनों में फरक फोड़ोना है कुछ है, तुरंत जैसे उसकी भी जरुरत पड़े तो आप इसको जानते ही हो, तुरंत उससे वो भी बना सकते हो, भाई ये एक एप हो गया, तो बी वेक्टर डॉट एक एप, जिस वेक्टर को ले जाना है, वो वेक्टर, औ अब देखिए, अब आता है, इसको दूसरी तरह से भी एनलाईज कर सकते हैं, मैंने क्या किया था अभी, बी के साथ कॉस्टीटा लगा लिया था, मैं दूसरा भी तो काम कर सकता हूँ, मैं एक के साथ कॉस्टीटा लगा लूँ, बी को किनारे कर लूँ, तो अब आप डाल अगर मैं A से अब देखे प्रक्षेप इस पर डालना है तो पर्पेंडिकोर डाल दीजे तो ये A का प्रक्षेप B के उपर आया और ये वैल्यू अपकी बार क्या हो जाएगी उसकी जरूरत नहीं है मुझे ये वैली वैल्यू आपकी A थीटा पर आएगा तो A कॉस थीटा हो इगल टू फिर से वही A डॉट बी अपॉन बी हो जाएगा तरीका वही रहेगा याद करने का कि जिसकी दिशा में प्रक्षेप जा रहा है उसको उससे मैगनिटूट से डिवाइट कर देंगे इसी को अगर मैं यहां पर आगे कर दूँ A का B की दिशा में प्रक्षेप तो आपका आंसर आजाएगा A vector dot B cap कहने का मतलब है A की दिशा में B vector का यह भी आपको बतलेगे ना A का B की दिशा में प्रक्षेप जिस वेक्षेप चाहिए वो वेक्षेप ले लो और जिस दिशा में चाहिए उसका cap से multiply कर दी जाती है तो यह आपको उसी चीज़ को हम दूसर तरह से भी कह सकते हैं तो चाहें जिसके प्रक्षेप को आप निकालना चाहें A dot B में से A का B की दिशा में निकालें तो वो पहला method नहीं यह दूसरा method बन जाएगा और B का A की दिशा में निकालें तो पहला वे तरीका बन जाएगा किसी का भी किसी की तरफ चाया आप प्र जा सकते हैं, प्रूफ करने को आ भी सकते हैं, तो देखें, पहला जो नियम फॉलो होता है, वो होता है, कम्यूटेटिव लॉट यानि कि क्रम विनिमे नियम, क्रम विनिमे नियम, dot product जो है commutative होता है मतलब कहने का यह है क्रम वी निमी नियम का पालन करता है इसका पालन करने का मतलब क्या है क्रम वी निमी है, वी निमी मतलब exchange होता है क्रम मतलब order अगर आप exchange करते हैं तो कोई फरक नहीं पड़ता है इसका मतलब यह हुआ कि A.B करो या फिर आप B को पहले कर लो A को बाद में कर लो तो बात बराबर होती है अब हम देखेंगे इसको proof कैसे होगा इसका क्रम भी निमे commute करना मतलब उल्टा सीधा कर दें तो बात बराबर रहे तो इसको देखे proof कैसे करेंगे आप सबसे पहले A dot B लीजिए तो A dot B अगर हम लेंगे तो देखें क्या हो गया A इंटू A vector का magnitude इंटू B vector का magnitude इंटू cos of theta ये होता है अब देखें ये magnitude है जैसे 2, 3 हो गया अब 2 को 3 से गुणा करो या 3 को 2 से गुणा करो बात वराबर रहती है ये simple number है हमें ये नहीं पता कि ये आगे बिच्छे हो सकते है तो ये तो पता है कि simple number है वो आगे बिच्छे हो जाएंगे तो आप B को पहले लिख सकते हैं A को बात में लिख सकते हैं और cos theta देखें अब B ये cos theta A B cos theta अगर A dot B होता है तो B A cos theta क्या होगा उसका प्रूफ आपके सामने है, आप इसे नोट करें, कम्प्लीट करें, लेकिन एक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, अगर मेरे पास M अदिश राची है कोई, लेयर M स्केलर, M का A से डॉट प्रॉडट लेके फिर डॉट करूं B से के साथ, या फिर M को मैं B के साथ रख लूँ फिर A से डॉट करूं, या फिर मैं पहले A डॉट B करूं फिर M करूं, तो बातें बराबर रहती हैं, कोई फरक नहीं पड़ता, अदिश राची अपनी मर्वी से कहीं भी आ जा सकती है, कोई फरक नहीं पड़ता, डॉट प्रॉडट पे, ये प्रॉपर्टी ये बताती है आपको, ठीजे ना, मतलब अदिश राची को हम एसोसियेट कर सकते हैं, किसी के भी साथ, कोई कोई इसे कभी कभ एसोसियेटिव ला भी बोला जा सकता है, साहचर रेनियम भी बोला जा सकता है, कि M को इसके साथ भी रख सकते हैं, B के साथ की भी रख सकते हैं, और दोनों के अलग भी रख सकते हैं, देखिए इसका प्रूफ भी सिंपल साही है, कैसे करेंगा हम इसका प्रूफ, हम देखिए क्या करते हैं, MA.B निकाला मैंने, तो देखिए अगर आप इसको एक मानते हो इसको एक मानते हो तो इधर क्या हो जाएगा M A का magnitude तो M तो खुदी magnitude है A का magnitude के वल A आ जाएगा B का magnitude B और इंटू cos of theta equation number first also अगर मैं ये निकालू A dot M B तो देखे क्या होगा A का magnitude A और M B का magnitude M into B और इनके बीच का एंगल cos theta M पहले कर लो A भी बात में कर लो देखो equation first जैसी चीज आ गई also तीसरी चीज निकाल के देखो M A dot B M और A dot B का मतलब क्या है A का magnitude B का magnitude and cos of theta तो ये भी वही चीज आ रही है तो from first, second, third right side तीनों के बराबर है इसका मतलब M A dot B is equal to A dot M B is equal to M A dot B यानि कि हमारी property जो है वो proof हो जाती है चरिये तो आज chapter हमारा start हो गया है और कुछ हमने starting कर दिये इसकी और कल आपकी properties जो है हम पूरी खतम कर देंगे और उसके गाद परसो इसके numerical करके chapter finish हो जाएगा ठीक है ना? तो आज को class को यहीं पर खतम करते हैं दन्यवाद